Hello doston, Aaj Ham banane ja rahe hain roomali roti, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर लेना है एक कप मैदा और एक कप हम यहाँ पर गेहूं का आटा लेंगे। आप चाहे तो इसे पूरा मैदे से भी बना सकते हैं, उससे बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आता है। आप किसी भी कप या कटोरी से इसे मेजर करके ले सकते हैं। एक चम्मच यहाँ पर हम चीनी डाल देंगे, आधा छोटी चम्मच यहाँ पर नमक डाल देंगे और आधा छोटी चम्मच के करीब यहाँ पर हमने लिया है बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा नहीं लिया है, बेकिंग पाउडर लिया है जो हम केक वगैरह में डालते हैं। और एक यहाँ पर मैंने नींबू का रस लिया है, इसे भी हम छान करके ले लेंगे। आप चाहे तो इसके जगह पर दही भी ऐड कर सकते हैं, उससे बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी यहाँ पर हमारे roomali roti बन करके तैयार होते हैं। दो चम्मच के करीब हम यहाँ पर रिफाइंड ऑयल डाल देंगे और इन सबको अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है। हमें यहाँ पर तेल का कोई मोयन वगैरह नहीं देना है, बस थोड़ा सा तेल इसमें ऐड करना है और इसे अच्छे से हाथों से जो है इस तरीके से मिक्स करते जाना है। अगर आप इसे एकदम बाज़ार जैसा बनाना चाहते हैं तो आप इसमें आटा मत यूज़ करिएगा, आप इसे पूरा मैदे से ही बनाइएगा। अब देखिए यहाँ पर जो अच्छे से जो आटा है वो मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका हम डो लगा लेंगे। एकदम सॉफ्ट डो यहाँ पर हमें लगाना है, बिल्कुल भी टाइट डो यहाँ पर नहीं लगाइएगा, एकदम सॉफ्ट और नरम डो यहाँ पर हमें बना करके तैयार करना है। अब देखिए इस तरीके से इसे मसलते हुए हम इसे हम अच्छे से सान लेंगे। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब देखिए यहाँ पर जो है आटा लग गया है, यानी कि अच्छे से हमने इसे इसका डो तैयार कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसे हम आधे से एक घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। रेस्ट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इसे। अब देखिए आटा जो है अच्छे से वो फूल चुका है। आधे से एक घंटे मैंने इसे एक घंटे के लिए रख दिया था और अब इसे हम फिर से हाथों से अच्छे से जो है मसल लेंगे। और अगर ये थोड़ा सा टाइट लगे तो आप इसे वापस से इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे एकदम सॉफ्ट डो तैयार कर सकते हैं। अब देखिए डो हमारा एकदम सॉफ्ट है, एकदम चिकना हो चुका है, परफेक्ट है अब ये। अब इसे हम क्या करेंगे, इसे हम ले लेते हैं और दो भागों में इस तरीके से रोल करते हुए दो भागों में बांट लेंगे। बहुत ही ईज़िली ये recipe बन करके तैयार हो जाती है दोस्तों और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। आप इसे इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आप एक साथ में कई सारी जो है roomali roti बना करके तैयार कर लेंगे। ऐसा तरीका आज मैं आप सबको बताने वाली हूँ। अब देखिए इस तरीके से हमें इसकी कई कई जो है लोइयाँ यहाँ पर बना लेनी है। इस तरीके से अगर आप लोई काट करके निकालते हैं तो सारी लोइयाँ एक समान निकलती हैं। अब इसी तरीके से हमें इसे रोल करते हुए इसकी लोइयाँ बना लेनी है और हम थोड़ा-थोड़ा आटा लगा करके इसे हम जैसे roti बनाते हैं बस उसी तरीके से हमें यहाँ पर इसे बेल लेना है। बहुत ही ईज़िली ये तैयार हो जाता है दोस्तों और एक साथ में जो है कई सारी रोटियाँ हमारी बन करके तैयार भी हो जाती हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने तीनों रोटियों को जो है बेल करके तैयार कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर एक साथ में चार से पाँच भी यहाँ पर बना सकते हैं एक साथ में। अब इसमें हम क्या करेंगे, एक roti हम यहाँ पर ले लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा तेल या फिर घी लगा लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर बटर भी यूज कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम दूसरी roti को इस तरीके से रख देंगे।
और इसके ऊपर भी हम अब तेल लगा लेंगे। अच्छे से यहाँ पर तेल लगा लेना है और उसके बाद हम इसके ऊपर जो है तीसरी रोटी जो है उसे भी हम इसके ऊपर लगा देंगे इस तरह से। और अगर आप इससे ज़्यादा जो है यहाँ पर रोटियाँ रखते हैं तो वो बनने को तो बन जाती हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बनाते समय जो है वो बीच की जो रोटी होती है वो ठीक से बनती नहीं है, यानी कि वो कच्ची रह जाती है। अब इस तरीके से अगर आप बनाते हैं तो बहुत ही ईज़िली जो है आपकी रोटियाँ बन करके तैयार होती हैं और बहुत ही जल्दी बन जाती हैं। अब देखिए यहाँ पर इसे हम बेल लेंगे। जितना हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा हमें यहाँ पर इसे बड़ा रखना है। जितना बड़ा आपका तवा है उस हिसाब से आप इसे यहाँ पर रोटी को बेल सकते हैं। अब देखिए हमारी जो रोटी है एकदम पतली यहाँ पर मैंने बेल करके तैयार कर ली है। काफ़ी आसान तरीका है दोस्तों roomali roti बनाने का और बहुत ही ज़्यादा ये जो है जल्दी बन जाता है। अब देखिए यहाँ पर दूसरी तरफ मैंने तवा को पहले से ही चढ़ा करके रख दिया था गैस पे और तवा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसके ऊपर हम इस रोटी को डाल देंगे और दोनों साइड से अलट पलट करके अच्छे से इसे सेक लेंगे घुमा घुमा के। और एकदम बहुत ज़्यादा इसे जो है सेकना नहीं है, हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा सेकते जाएंगे घुमाते हुए, जिससे कि ये चारों तरफ से अच्छे से जो है पक जाए। और जब ये अच्छे से साइड से जो है पक जाएंगे तभी ये आराम से जो है ये निकल सकेंगे रोटियां। जब तक अगर रोटी अच्छे से पकेगी नहीं तो ये रोटी आपस से अलग जो है आपस में जो है जुड़ी रहेंगी, अलग नहीं हो पाएंगी ठीक से। अब देखिए एक रोटी मैंने यहाँ पर निकाल लिया है। अब दूसरी साइड इसे पलट देंगे और नीचे का साइड भी हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। अब यहाँ पर दोनों ही रोटियाँ अच्छे से अलग हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं एकदम पतली पतली हमारी roomali roti जो है बन करके तैयार हुई है। और ये हेल्दी भी है खाने में क्योंकि हमने इसमें गेहूं का आटा भी यूज किया हुआ है। और आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट सॉफ्ट हमारी जो है ये roomali roti बन करके तैयार हो गई है बहुत ही आसान तरीके से। अब आप इसे गरम-गरम ही अपने रोटी के डब्बे में इसे ढक करके रख दीजिएगा या फिर आप कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लीजिएगा, उसके अंदर आप इसे लपेट करके ढक करके रख सकते हैं, जिससे ये लंबे समय तक एकदम नरम और सॉफ्ट बनी रहेंगी रोटियाँ। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों इसे रोटी को बनाने का। और वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं इसे बनाने का, उनमें से एक तरीका आज मैंने आप सबके साथ में शेयर किया हुआ है। आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो, ये recipe पसंद आई होगी। और recipe अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। Thank you for watching.